नमस्कार मित्रू मैं हूँ डॉक्टर उमा श्री आप सब का हार्दिक स्वागत करती हूँ आज मैं आपको बहुत इखास जानकरी देने जा रही हूँ लेकिन इससे पहले निविदन है चैनल को सब्सक्राइब करके बैल बटन दबा दीजिए अपनी कुंडली का परामर्श भी आप ले सकते हैं मातर 2100 रुपे में एक सवाल पूछ कर आज मैं आपको बताने जा रही हूँ बहुत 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 खास बात आज मैं बताने जा रही हूँ कि अगर आपका अच्छा वक्त आने वाला होता है तो कुछ आपको इशारा भगवान कर देते हैं और उससे आ गर में बहुत समय से नहीं आई है वो अचानक से आकर आशिरवात देने लगे तो समझ जाईए अच्छा वक्त आने वाला है नमबर दो यदि आपको सपने में आए दिन अपने पितर दिखते हैं और वो प्रसंद दिखते हैं तो समझ जाईए आपके लिए कुछ अच्छा काम होने वाला है तीसरी चीज अचानक से घर पे कोई साधू महत्मा आएं और कुछ खाना मांगें और आपको आशिरवात देने लग जाएं तो समझ जाईए आपका अच्छा वक्त चालू हो गया है इसके अलावा घर में सफेद कबूतर अचानक से आएं और आकर थोड़ निकलें और सबसे पहले उसी की दर्शन हो जाएं तो समझ जाईए आपका सोभाग्य जागरत होने वाला है सुबह सुबह जैसे घर से बाहर निकलें कोई पानी से भरावा घड़ा ले जाता वा दिख जाए तो समझ जाईए आपके अच्छे दिन आने वाले हैं आके घर प और पूरशों के दाएं अंग या दाई आँख अचानक से कई दिनों तब कंटीनियों फड़कने लग जाए तो आप समझ जाना बहुत धन संपदा आने वाली है कोई शूप संकेत आने वाला है क्या पता मकान या वहान मिल जाए आपको वो खरीदें आप और धन संपदा आपके घर में आए तो ऐसा इंडिकेशन आपको समझना चाहिए इसके अरावा भगवान का जो दीपक जलाते हैं वो बहुत देर तक जलता रहे जितना घी तेल पहले डालते थे उससे जादा समय तक जलता रहे तो समझ जाए कोई बहुत ही शूप सूचना आपको मिलने व घर के बाहर गाए आकर अचानक आपके गेट के समक्ष गोबर कर दे तो वो भी बहुत ही ज़्यादा शूप संकेत होता है रातरी को आपको अचानक से शौच के और टॉयलिट के सपने आने लग जाए तो समझ जाना 100% पैसा आनता है कहीं से बहुत ज़्यादा पैसा आपक समझा जाता है कि व्यापार में लाब होगा और ऐसे मनुष्य को कि किस्मत जगने वाली है आपके घर में ऐसा पौधा जो सूख गया था अचानक से उसमें हरे पत्ते फिर से आने लग जाए ऐसा पेड़ पौधा जिसमें की फल या फूल नहीं आते थे अचानक से आने बगवान की पूझा करने में मंतर जाब करने में अतिंत आनन की अनुभूती होती है पहले जब भी आप पूझा करते थे आपके मन में कामोख विचार या बुरे विचार आते थे अब ऐसा होना बिल्बूर बंद हो गया है तो समझ जाएगा आपकी साधना सफल हो रही है और भगवान का आशिरवाद मिलने वाला है आपको जिसकी वज़े से आपके सभी मनुरत सिद्ध होंगे और आपके घर में अठा धन का आगमन होगा तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताएगा मुझे